इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे की हमें तकिये के नीचे लहसुन रखकर क्यों सुना चाहिए? नंबर एक लहसुन मच्छरों और अन्य कीडों को भगाता है आईए जाने कैसे? लहसुन एक शक्तिशाली प्राकृतिक जहरीले कीट विकर्शक बनाता है लहसुन की प्राकृतिक विकर्शक प्रकृती इसे कीटों को पौधों से दूर रखने के लिए एक आदर्श उपकरण बनाती है लहसुन का पानी बनाने में आसान और उप्योग में आसान है इसका उप्योग सबजियों या फूलों के पौधों पर किया जा सकता है अपने तकिये के नीचे लहसुन रखने से मच्छरों और मकडी के काटने से बचा जा सकेगा जब हम सास छोड़ते हैं तो मच्छर कार्बन डाइकसाइड को आकरशित करते हैं इसलिए यदि आप कीडों को भगाना चाहते हैं तो लहसुन खाना उतना प्रभावी नहीं लगता नमबर दो लहसुन अनिद्रा का इलाज करता है क्या आप पैनिक अटैक से पीडित हैं या सोने में परेशानी होती हैं तकिये के नीचे लहसुन रखने से आपको नींद जरूर आएगी इस उपाय का प्रयोग प्राचीन काल से किया जाता रहा है लहसुन के एंटी ऑक्सीडेंट और रोगानु रोधी गुन शरीर के तरल पदार्थ और अंगों को स्वस्थ और संक्रमन मुक्त रखते हैं जहां हृदय और मस्तिश्व के स्वस्थ कामकाज में भी सहायता करता है इस प्रकार नींद के चक्र को नियंत्रित करता है अगर आप लहसुन खाते हैं तो मैगनीशियम और पोटेशियम की मात्रा अधिक होगी यह गाबा नामक रसायन का उत्पादन करके आपकी मांस पेशियों को आराम देता है गाबा शरीर का संकेत है कि यह शान्त होने का समय है और यह आपके मस्तिष्क की कोशिकाओं को ठंडा कर देता है ताकि वे रात भर होने वाले पुनस्थाप नात्मक कार्य को शुरू कर सके ताजा कच्चा लहसुन प्राचीन काल से ही बैक्तिरिया और वायरस के प्रभावी हत्यारे के रूप में साबित हुआ है यह एक एंटि-बैक्तिरियल एजेंट है जो वास्तव में संक्रामक एजेंटों के विकास को रोकता है और साथ ही शरीर को रोग जनकों से बचाता है एक बार फिर हम एलिसिन को धन्यवाद दे सकते हैं क्योंकि यह एंजाइमों के दो समुहों को अवरुद्ध करने में सक्षम है जो संक्रामक रोगानुओं को एक मेजबान शरीर में जीवित रहने की अनुमती देते हैं इसे आप कम बीमार पड़ते हैं नमबर चार लहसुन आपकी सांस को बहतर बनाता है लहसुन में कुछ योगिक अच्छी सांस और यहां तक की शरीर की अच्छी गंद के लिए जिम्मेदार हो सकते हैं इनमें एलिसिन शामिल है जब लहसुन को कुछल दिया जाता है तो यह एलिसिन में बदल जाता है एक एंटिबायोटिक जो फंगल और जीवानू संक्रमन से लड़ता है लहसुन अवरुद्धनाक मार्क को साफ करने में भी मदद कर सकता है जदी आप सर्दी जुकां से पीडित हैं और खर्राटे लेते हैं लहसुन इन दोनों प्रॉब्लम्स से राहत दिलाता है जो बदले में आरामदायक नींद में मदद करता है आप तीन से चार लहसुन की कलियों को उबलते पानी में कुचल कर भाप में भी ले सकते हैं आप पहले की तुलना में आसानी से सांस लेंगे तो ये कुछ बहतरीन कारण हैं जिनकी वजह से हमें अपने तकिये के नीचे लहसुन रख कर सोना चाहिए वीडियो पसंद आया तो और अधिक अविश्वसनिय टिप्स और घरेलू उपचार प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें देखने के लिए धन्यवाद